Hey good morning guys, welcome back my new blog. आज है एक अप्रैल और एक अप्रैल में तो पहाड़ में ऐसा हो रहा है ना कि जैसे जनवरी का महीना चला हो। और आज भी बारिश है, सुबह से बारिश लगी हुई थी, लेकिन इस टाइम बादल लगे हुए, पहाड़ों को बादलों ने चारों ओर से घेरा हुआ है। क्या ब्यूटीफुल नज़ारा है इस टाइम देखने लायक पहाड़ों का। यहाँ रह के ये फ़ायदा है कि आपको मतलब आपकी आंखों की रोशनी ना वैसी ठीक हो जाएगी, क्योंकि आप बाहर आके जब इतना सुंदर व्यू देखते हो ना तो उससे आंखों की रोशनी वैसी ठीक हो जाती है। ये फ़ायदा है। तो आज का ब्लॉग हम यहीं से स्टार्ट करेंगे। तो आज अभी बताया मैंने कि आज एक अप्रैल है। देखो जैसे कि गर्मी बढ़ चुकी है, गर्मी वाला टाइम आ गया है, बट फिर भी पहाड़ों का यही हिसाब है। और यहाँ पे पूरा इतना सुंदर माहौल बना हुआ ना, एक बार मैं आपको ये ब्यूटीफुल सा नज़ारा दिखा रहा हूँ। इस टाइम मेरे सामने नीचे से बादल आ रहे हैं, बिल्कुल मेरे पास आने वाले बादल थोड़ी ही देर में। तो मैंने कहा यार जल्दी से जल्दी आपके लिए एक ये वाला व्यू ज़रूर लेके आना है। तो जहाँ भी आप बैठे हो तो ज़रूर प्यार दीजिए अपना, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरे से जुड़िए, और भी अच्छी अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। फ़िलहाल मैं अपने फ़ोन से ही बना रहा हूँ, बहुत ही जल्दी मैं अपना कैमरा लेने वाला हूँ, उसके बाद तो तुम्हें और अच्छी वीडियो मिलेगी। तो चलिए देखते हैं ये व्यू। आपको लग रहा होगा हल्का सा धुंध सी आने लग गई है। ओहो हो, ये तो मेरे सामने ही पहुंच गई है। अभी अभी ये नीचे थी और अभी ये बिल्कुल मेरे सामने आ, आ चुकी है। और ये नज़ारा ना आप यहीं देख सकते हो, सिर्फ पहाड़ों में। ऊपर को देखिए पहाड़ बिल्कुल ही बंद है, ढंग से दिख ही नहीं रहा कुछ। और इस टाइम धुंध पे ही खड़ा हूँ मैं। इस टाइम जब दिख रहा है ना, ना पहाड़ दिख रहा है। और मेरी लास्ट वीडियोज़ में आपने पिछली वीडियो में देखा होगा कि सामने पहाड़ कितने अच्छे दिखते हैं। मैं वहीं से वीडियो शूट कर रहा हूँ, बट अभी कुछ दिख नहीं रहा है। और मुन्ना ठीक है? बस बढ़िया। ये मुन्ना है, काम में जा रहा है अपना, इधर से यहाँ से भी रास्ता है, ये ऊपर रहते हैं, यहाँ से आया हुआ ये। तो ये देखिए भाई नज़ारा, ये नज़ारा अब आपको दिख रहा है, सामने से बिल्कुल धुंध आ रही है। वाह, ये सुंदर सा नज़ारा। और देखो के वो कोयल भी बास, कोयल वो पीछे जाए जो आवाज़ आ रही है कोयल की है, कोयल ही होगी फिर, पता नहीं क्या। नहीं कोयल नहीं है ये, ये गर्मी वाले चाड़ होते हैं जो ना पक्षी, वो है ये। और ये हमेशा गर्मियों के सीजन में ही बाजते हैं। और ये मतलब उदास होती है ना, बिल्कुल बोरिंग सा कर देते हैं, वो वाली आवाज़ होती है इनकी धुन। और सूरज तो यहाँ पहुँच चुका है इस टाइम, टाइम भी हो चुका है, तकरीबन हो गया होगा आठ से ऊपर ही हो गया होगा। और ये हाल है यहाँ पे, ये नज़ारा है भाई पहाड़ों का। आज शनिवार है, एक तारीख है, और देखते हैं आज मैं एक जगह जाना है, उधर कुछ एक पहाड़ी झाड़ू होता है ना, ये थाको होते हैं ना, थाको मैं आपको दिखाऊंगा। अभी मेरा मन तो है जाने का, देखता हूँ मौसम कैसा होता है, तो उसके बाद वहाँ जाएंगे तो बताऊंगा आपको इसका यूज़ कैसे होता है।
ये देखो, वाह, ये है भाई पहाड़, पहाड़ों के सुंदर सा व्यू। और कल मैंने एक और अच्छी जगह जाना है, तो वहाँ से भी आपको कल मौसम खुले ये अच्छा है, अगर मौसम खुलेगा तभी अच्छा व्यू आएगा, अदरवाइज ऐसा ही रहा तो काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, तो वहाँ से मैं अच्छी वीडियो बना नहीं सकता हूँ। और मैंने कल कहाँ जाना है पता है, वो जो सामने पहाड़ नहीं दिख रहा, ये पोल के सामने, वो सामने वाला पहाड़ है, वहाँ जाना है मैंने कल, इस पहाड़ में जाना है मैंने। अभी दिन में मैं देखूंगा, फिर अगर साफ वीडियो आएगी तो वो बनाऊंगा इस वाले पहाड़ में। ये दिख रहा है सामने पहाड़, इसके टॉप में जाना है मैंने कल, वहाँ से वीडियो बनाऊंगा। चलो चलते हैं, अभी हम अपना काम करते फिलहाल, फिर मिलते हैं आपको। इसको चिलमड़ी बोलते हैं हमारे वहाँ पे ना, ये देखो एक टाइम हम इसको खाते थे, इसके पात ये ना खट्टे खट्टे से होते हैं, एक टाइम हम इनको खाते भी थे। और इस टाइम और एक और चीज़ है ये, इसको हम पाती बोलते हैं, इसका यूज़ पूजा के टाइम भी किया जाता है। और जब ये बिच्छू घास लग जाती थी तब उस टाइम हम इसको यूज़ करते थे, इसको लगाते थे उसके बाद। लेकिन इस टाइम जो बिच्छू घास लगती है वो बहुत ही जहरीली होती है। और ये है हमारा गांव, सुंदर सा ऊपर वाला इसका पोर्शन ये है, ये देखिए। और ऊपर पहाड़ में ये ये हाल हो रखा है यहाँ पे, ओ हो हो सुंदरता। अभी दिन के बज चुके हैं बारह बजने वाले हैं, साढ़े ग्यारह लगभग। और अम्मा को भी बाहर बैठा दिया। अम्मा झाड़ते ना रे हैं कहाँ में हूँ ना पे, अम्मा को ठंड लग रही है। अभी बारिश फिर देखो बारिश होने वाली है यार। अम्मा बोल रही है आग सिलका दी, अभी सिलकाता हूँ। ये देखो ऊपर देखना, ये वाला हिसाब हो रहा है ऊपर, ये बादल देखो बिल्कुल पहाड़ों के ऊपर बैठे हुए इस टाइम। और घनघोर मौसम हो रखा है, बिल्कुल बारिश वाला पूरा माहौल बना हुआ है। ये सामने पहाड़ देखो कितने सही लग रहे हैं। अभी मैं नीचे जाता हूँ, नीचे वाले घर से साफ दिखते हैं। यहाँ पे आ गए हम, यहाँ अपनी बकरी वाला है। ओहो छोटू ठीक है, छोटू को ठंडा तो नहीं हो रहा है। और सनिया खेत में लगे धनिया लहसुन ये सब कुछ हमने लगा रखा है यहाँ पे। मैं ऊपर जा रहा हूँ छत पे। ये लेंटर का तो ऐसे बुरा हाल है ना, यहाँ पानी रुक जाता है। ये देखो। आ, मैं तुम्हें ये बता रहा था कि एक बार मैं तुम्हें सुंदर सा व्यू दिखाता हूँ यहाँ से। इसके ऊपर वाला देखो, ये पोर्शन ये हो रहा है अभी ऊपर, ये मौसम हो रखा है पूरा बिल्कुल। ये हमारे सर के पीछे वाला पहाड़ है और यहाँ पे बादल घिरे हुए हैं। और कल मेरे को जाना ना, सामने जो पहाड़ नहीं दिख रहा ब्लू वाला जिसमें बादल लगे हुए हैं ना, इसके टॉप में जाना है मेरे को कल। कल का ब्लॉग मैं वहीं से बनाऊंगा, कल बताऊंगा आपको वहाँ के बारे में। अगर बारिश नहीं हुई तो वहीं जाऊंगा, अदरवाइज फिर मुश्किल है। इस पहाड़ में जाना है मेरे को।
ये देखो, ये हमारे सामने वाला है सारा। कल लास्ट ब्लॉग में मैंने तुम्हें बताया भी था, पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में आता है। इतना खुला एरिया है चारों ओर। और ये वाला एरिया देखो, ऊपर बादल चल रहे हैं, ये अभी चले हुए हैं, अभी माहौल पूरा बारिश वाला है दोबारा से। यहाँ देखो लेंटर का ये हाल हो रखा है, अभी ये निकालना पड़ेगा मेरे को पानी बाहर। ये अभी सुंदर व्यू पहाड़ों का। अभी आपने देखा ना, पीछे देखो यार कितना सी व्यू आ रहा है पहाड़ों का। पहाड़ों में ऐसे लग रहा है जैसे बादल बैठे हुए हैं और वहाँ जाने का मन कर रहा है। ऐसे ही हमारे साइड भी हो रहा है, ऊपर सारे बादल आ रहे हैं। अभी मैंने आपको दिखाया। तो अभी दिन का टाइम हो चुका है। अब इसके बाद अभी आज हमारा ब्रेकफास्ट भी बहुत लेट हुआ था, अब थोड़ी देर में फिर वही खाने का टाइम आ जाएगा। अभी मेरे को मम्मी बोली कि दाल भिगोनी है, अभी दाल भिगोता हूँ। आज मेरी छुट्टी है काम का, मेरा काम नहीं है आज, तो आज मैं फ्री हूँ। अभी मैंने को नीचे जाना था, देखता हूँ अभी जाऊँगा तो फिर आपको मिलते हैं थोड़ी देर के बाद, थोड़ा और काम कर लेते हैं घर का। चूँकि शाम के चार और देखिए यहाँ पे मौसम बिल्कुल खुल चुका है, साफ़ हो चुका है। ये देखिए पहाड़, जिन पहाड़ों में मैं सुबह दिखा रहा था आपको, काफ़ी सारे बादल लगे थे, अब ये बादल आसमान में चले गए ऊपर और पहाड़ बिल्कुल साफ हो गए। इनका कोई भरोसा नहीं, कल भी बरस सकते हैं। ये पेड़ इतना अच्छा लगता है ना भाई गॉड। ये हमारे खेत में यहाँ पे धनिया हो रहा है, बाकी इस साइड को लहसुन है। तो इस टाइम इतना साफ दिख रहा है ना चारों ओर, बहुत अच्छा लग रहा है। अभी मैं घर के अंदर आ गया तो घरों में ना इस टाइप के होते हैं, आपको दिख रहा है ना, पीछे लक्कड़ ऊपर जो बनाए होते हैं लक्कड़ के बनाए होते हैं सारे, और नीचे मिट्टी डाली होती है। तो ये घरों का एक फ़ायदा होता है, अगर गर्मी ज़्यादा होगी तो यहाँ ठंड रहेगा और सर्दियों में मौसम अच्छा रहता है, बिल्कुल ठंड नहीं होती। अगर सीमेंट वाले घर होंगे तो वहाँ पे बुरा हाल हो जाता है, गर्मियों में तप जाते हैं और उसके बाद अगर सर्दी हो तो फिर तो पूछो मत क्या हाल होता है। तो इस टाइम शाम के चार बज चुके हैं, तो फिर मिलते हैं आपको बाद में। अभी मैं नीचे को जा रहा हूँ। गाँव में इस तरह की एक सीढ़ी भी होती है नीचे जाने के लिए कमरे से ना, ये बिल्कुल अंधेरा सा यहाँ पे होगा और पीछे दिख रही सीढ़ी आपको, इस टाइप की सीढ़ी होती है नीचे जाने के लिए, वो अलग अलग कमरे बने होते हैं। अब मैं आ गया बाहर, तो अब देखते हैं क्या करना है। मेरे को तो नींद आ रही थी बट मैं सोया नहीं, क्योंकि फिर सो जाऊंगा तो ना फिर बहुत मुश्किल हो जाता है, आलस सा आ जाता है बहुत ज़्यादा, फिर आदत ख़राब हो जाती है, इसलिए सोया भी नहीं। तो गाइस अभी बच्चे के शाम के छः बज के चौदह मिनट हो गए हैं, अब रात होने वाली है। मैं आया हूँ नीचे रोड में, रोड हमारे वहाँ है, ये जो रास्ता जा रहा है ऊपर को, तो कोई भी सामान आता है तो यहीं आना पड़ता है। यहाँ से फिर यार या तो घोड़े में ले जाओ या कंधे में ले जाओ ऊपर। ये देखो गाड़ी जा रही है, यहाँ से तकरीबन चढ़ाई है ऊपर जाने के लिए। ये रोड गई यहाँ से ऊपर वो मोड़ पे, वहाँ से फिर ऐसे ऊपर घर दिख रहे हैं, वहाँ से भी हमें सबसे टॉप में जाना है। तो 25 किलो का मेरे ऊपर मैंने रखा होगा कंधे में, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, गुड़ की पेटी है ये। मैं वैसे ही आया था नीचे चेक करने के लिए, घूमने के लिए थोड़ा, तो मैंने सोचा कोई सामान भी होगा तो रख लूँगा। अब ऊपर जा रहा हूँ, हल्की सी बारिश भी हो रही है यहाँ पे। ये इनका घर है प्रधान जी का, इनका गेट है यहाँ पे ये। और इसके बाद मैं ऊपर जा रहा हूँ अभी। ये है गुड़ की पेटी जिसको मुझे ले जाना है। इसका वेट है पच्चीस किलो। ये ले जाना है मेरे को ऊपर। यहीं रोड में आती गाड़ी वगैरह, फिर यहाँ से बाकी जिसको भी गैस वगैरह ले जाना है सब यहीं से ऊपर को ले जाते हैं। तो ऑलमोस्ट मौसम अभी ठीक नहीं है, बारिश हो रही है ऊपर से फिर से। अब कल पता नहीं क्या मौसम रहना है। तो अब मैं जा रहा हूँ घर ऊपर। यहाँ रह के थोड़ी फिटनेस तो हो ही जाती है, थोड़ा नीचे ऊपर घूमो तो ऐसी फिटनेस आ जाती है। तो भाई अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट डे, तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल, बाय।